दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर, जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं साल 2001 में रिलीज हुई सनी देओल की गदर एक प्रेम कथा, साल उन्नीस में रिलीज हुई शाहरुख खान की दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे और इसी के साथ साथ हम बात करेंगे साल 1978 में रिलीज हुई amitabhbachchan की मुकद्दर का सिकंदर फ़िल्म के बारे में। इन तीनों फिल्मों के बारे में बात करेंगे, इनके बजट के बारे में, बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, हिट और फ्लॉप के बारे में और साथ ही साथ आपको बताने वाला हूं कि महंगाई के हिसाब से अगर ये फिल्में आज के दिन रिलीज होती तो इंडिया और पूरे वर्ल्ड में कितना बॉक्स ऑफिस कलेक्शन करती। तो बात करेंगे इसी के बारे में, तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं मुकद्दर का सिकंदर फ़िल्म के बारे में। तो 27 अक्टूबर 1978 में रिलीज हुई थी ये फ़िल्म। amitabhbachchan, राखी, विनोद खन्ना और रेखा इस फ़िल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फ़िल्म को डायरेक्ट और प्रोड्यूस किया था प्रकाश मेहरा ने और फ़िल्म की कहानी लिखी थी कादर खान, विजय कौल और लक्ष्मीकांत शर्मा ने और म्यूजिक दिया था इस फ़िल्म को कल्याण जी आनंद जी ने। तकरीबन डेढ़ करोड़ रुपए के बजट में बनी थी ये फ़िल्म और अपने ओपनिंग डे पर इस फ़िल्म ने जबरदस्त कलेक्शन किया था। अपने पहले दिन ओपनिंग डे पर इस फ़िल्म ने 12 लाख रुपए की कमाई की थी और box office India life time ताबड़तोड़ कमाई करते हुए इस फ़िल्म ने साढ़े आठ करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में 17 करोड़ रुपए कमाए थे और यह फ़िल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। तो दोस्तों अगर बात करें इस फ़िल्म की, अगर ये फ़िल्म आज के दिन रिलीज होती तो कितनी कमाई करती साल 2021 में, तो आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं कि इस फ़िल्म ने इंडिया में कमाए थे साढ़े आठ करोड़ रुपए, जो कि इंडिया में अगर आज के दिन ये फ़िल्म रिलीज होती तो कमाती तकरीबन 505 करोड़ रुपए और पूरे वर्ल्ड में इस फ़िल्म ने 17 करोड़ रुपए की कमाई की, जो कि अगर वर्ल्ड वाइड अगर देखा जाए तो ये फ़िल्म अगर आज के दिन रिलीज होती तो पूरे वर्ल्ड में कमाती 1010 करोड़ रुपए। अब अगर बात करें फ़िल्म दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे की, तो यह फ़िल्म रिलीज हुई थी 20 अक्टूबर उन्नीस सौ पचानवे में। शाहरुख खान और काजोल इस फ़िल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फ़िल्म को डायरेक्ट किया था आदित्य चोपड़ा ने और प्रोड्यूस किया था यश चोपड़ा ने। फ़िल्म को म्यूजिक दिया था जतिन ललित ने और तकरीबन 4 करोड़ रुपए के बजट में बनी थी यह फ़िल्म। ओपनिंग डे पर इस फ़िल्म ने शानदार कलेक्शन किया था, तकरीबन 55 लाख रुपए की ओपनिंग की थी इस फ़िल्म ने और बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फ़िल्म ने 54 करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में 104 करोड़ रुपए कमाए थे और यह फ़िल्म बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। तो दोस्तों अगर देखा जाए तो दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे एक बेहतरीन फ़िल्म थी और दर्शकों को ये फ़िल्म खूब पसंद आई और काफी दिनों तक सिनेमा हॉल में चली। लेकिन अगर आज ये फ़िल्म रिलीज होती साल 2021 में तो इंडिया में ये फ़िल्म तकरीबन 455 करोड़ रुपए कमाती और पूरे वर्ल्ड में कमाती 872 करोड़ रुपए।
चलिए अब बात करते हैं गदर एक प्रेम कथा फ़िल्म की। तो 15 जून साल 2001 में रिलीज़ हुई थी ये फ़िल्म। सनी देओल, अमरीश पुरी और अमीषा पटेल इस फ़िल्म में अहम किरदारों में नज़र आए थे। फ़िल्म को डायरेक्ट किया था अनिल शर्मा ने और प्रोड्यूस किया था नितिन कैनी ने। तकरीबन 19 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फ़िल्म ने अपने ओपनिंग डे पर एक करोड़ पैंतीस लाख रुपए की ओपनिंग की थी और बॉक्स ऑफ़िस इंडिया पर ताबड़तोड़ कमाई करते हुए सतहत्तर करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में एक सौ चौंतीस करोड़ रुपए कमाए थे और ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। तो गदर एक प्रेम कथा फ़िल्म रिलीज़ हुई थी साल 2001 में। तो साल 2001 से लेकर अब तक अगर महंगाई के हिसाब से देखा जाए तो अगर इंडिया में ये फ़िल्म साल 2021 में रिलीज़ होती तो इंडिया में ये फ़िल्म कमाती 432 करोड़ रुपए और पूरे वर्ल्ड में कमाती 750 करोड़ रुपए। तो दोस्तों, अब अगर बात करें बाजी की तो साल 1978 में रिलीज़ हुई अमिताभ बच्चन साहब की फ़िल्म मुकद्दर का सिकंदर। इस फ़िल्म को भी दर्शकों ने काफ़ी पसंद किया, लेकिन महंगाई के हिसाब से हम बात कर रहे हैं कलेक्शन की तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो कलेक्शन रहा अगर आज के दिन ये फ़िल्म रिलीज़ होती मुकद्दर का सिकंदर का, तकरीबन पूरे वर्ल्ड में एक हज़ार दस करोड़ रुपए कमाती है फ़िल्म। लेकिन दोस्तों, आपको इन तीनों फ़िल्मों में कौन सी फ़िल्म सबसे ज़्यादा पसंद, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thank you.